सूप्रभाद बच्चों आज हम हिंदी व्याकरण में मौावरों के बारे में कुछ जानने जा रहे हैं मौावरे जो भाक्यांश अपनी सामने अर्थ को छोड़ कर किसी विशेश अर्थ को प्रकट करता है वो मौावरा कहलाता है हिंदी वाशा में मौावरों का प्योग भाशा को सुन्दर प्रभावशाली संशिप्त तता सरल बनाने के लिए किया जाता है वे वाक्यांश होते हैं उनका प्योग करते समय इनका शाबदाई करतना लेकर विशेश अर्थ लिया जाता है ये लिंग वच्चन किरिया के ही अनुसार वाक्यों में प्रविक्त होते हैं नीचे कुछ प्रचलित मुआवरे दिये गए हैं उनका आपको अर्थ भी दिया गया है और उनका वाक्यों में प्रियोग भी दिया गया है जैसे कि आँख का तारा बहुत प्यारा और ज़त अपने माता पिता की आँखों का तारा है आकाश पाताल एक करना बहुत अधिक प्रहत्न करना प्रणों ने आई एस की परिक्षा में सफलता पाने के लिए आकाश पातल एक कर दिया अंदे की लकडी असाहई व्यक्ति का एक मात्र सहारा श्रवन कुमार अपने माता की अंदे की लकडी थे इसी प्रकार यहाँ पर पच्चीस मौहावरे दिये हुएं और पच्चीस मौहारों के अर्थ अत्वा वाक्यम प्रियोग भी हुएं उन्हें आप पढ़िए और याद कीजिए और इन प्रशनों के उत्तर दीजिए मौहावरे का अर्थ भी लिखिए और वाक्यों में प्रियोग भी कीजिए और लिफाइब कोशने करने का प्रियास कीजिए धन्यवाद